हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी चना चाट, जिसे हम थोड़ा सा अलग तरीके से बनाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर चनों को हमने रात भर भिगो दिया था, इसके बाद पानी से हटा करके कपड़े में बांध के रख दिया था, तो दो दिन में ये अच्छे से अंकुरित हो गए हैं। आप चाहें तो बिना अंकुरित चने भी ले सकते हैं। कटोरी में एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और डेढ़ बड़े चम्मच हम धनिया पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर है, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटा चम्मच काला नमक, एक छोटा चम्मच सफ़ेद नमक और यहाँ पर हमने एक बड़ा चम्मच चाट मसाला पाउडर लिया है और ये एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से पानी डाल करके घोल लेंगे, यानी कि हमें इसका एक पेस्ट जैसा तैयार करना है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा पतला पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए कंसिस्टेंसी हमने कुछ इस तरीके की रखी है। अब गैस में हमने एक कुकर रखा है, इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। आप कोई भी तेल डाल सकते हैं। तेल गरम हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा। इसी के साथ साथ एक हरी मिर्च हमने ऐसे तोड़ के डाल दी है और एक चुटकी हींग डाल दी है। अब जीरा को अच्छे से चटकने देंगे। ये देखिए जीरा हमारा भुन गया है तो हम इसमें ये मसालों का घोल डाल देंगे, क्योंकि हमने मसालों को पानी में घोल लिया है। इससे क्या होगा कि हमारे जो मसाले हैं वो जलेंगे नहीं। तो मीडियम फ्लेम में इसे थोड़ी देर पका लेना है। साथ ही साथ मैंने थोड़ी सी अदरक डाली है इसमें, तो अदरक को एकदम बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट करके डाला है। ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ी सी डालना है। जब मसाले से तेल अलग होने लगेगा तो हम इसमें डाल देंगे ये अंकुरित चने। वैसे नॉर्मल चने की चाट बनाते हैं, उससे ये जो अंकुरित चने की चाट होती है वो ज़्यादा टेस्टी लगती है और थोड़ी सी ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो एक बार चनों को अंकुरित करके इस तरीके से चाट ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए मसाले के साथ हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है और एक दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें एक छोटा कप पानी डाल देंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा ही पानी डालेंगे। तो यहाँ पर जो चाय वाले कप होते हैं उतना ही मैंने इसमें पानी डाला है। ढक्कन लगा देंगे इस तरह से और इसे हम तीन सीटी आने तक कुक करेंगे। जी हाँ दोस्तों, चनों को पकने में लगभग तीन सीटी लगानी पड़ती है, तभी चने अच्छे से सॉफ्ट होते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, प्रेशर ख़त्म हो गया है, चने अच्छे से गल गए हैं और आप देख पा रहे होंगे इसमें पानी ज़्यादा नहीं दिखाई दे रहा है, बट चने हल्के से गीले हैं। तो हम क्या करेंगे कि हाई फ्लेम में हम इसे एक दो मिनट तक पका लेंगे ताकि चने थोड़े से ड्राई हो जाएं। ये देखिए चने अच्छे से ड्राई हो गए हैं, तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हम इस पर डालेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज, इसी के साथ साथ बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे।
दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से डालिएगा, जितना तीखा पसंद करते हो। थोड़ा सा डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसी में हम डालेंगे आधा नींबू का रस, जिससे कि इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इस तरीके से आप एक बार चना चाट ज़रूर बनाइएगा, आपको इतनी पसंद आएगी कि आप बार-बार बनाना पसंद करेंगे। साथ ही ये चाट बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। आप इसे सुबह के नाश्ते में या शाम के नाश्ते में कभी भी बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी हेल्दी चना चाट बनके तैयार है। तो एक बार इस हेल्दी चना चाट को इस तरह से बनाकर ज़रूर देखें, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।